Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Uttar Pradesh की बागपत जेल 9 जुलाई 2018 का दिन पूर्वांचल के लिए महत्वपूर्ण था। पश्चिम पश्चिम उत्तर प्रदेश की जेल में प्रेम प्रकाश सिंह उर्फ मुन्ना बजरंगी के रूप में एक ऐसे कुख्यात अपराधी की हत्या हो गई जिसके नाम से जौनपुर, वाराणसी, मिर्जापुर का परिक्षेत्र कांपता था। सीधे या परोक्ष रूप से मिली एक धमकी अच्छे अच्छे आंकड़ों के होश उड़ा देती थी। नब्बे के दशक से यह भी आम था कि मुन्ना बजरंगी सुपारी किलर मशीन मुख्तार के इशारे पर काम करता है और उसके हाथ नहीं कांपते हैं। Mukhtar Ansari तो एक ऐसा नाम बन चुका था जिसका डॉन के नाम से मशहूर धरहरा के ब्रजेश सिंह के सिवा कम लोग सामना करने की सोच पाते थे। अब वहीं Mukhtar Ansari आज अपने दुश्मनों के बिछाए जाल के साथ कानून के दायरे में उलझता जा रहा है। बताते हैं मुन्ना बजरंगी की हत्या के बाद से ही उसके माथे पर बल है। कौन रखता था मुख्तार के कंधे पर हाथ? उत्तर प्रदेश पुलिस को शानदार सेवाएं देने वाले पूर्व आईपीएस अधिकारी रंजन द्विवेदी उन दिनों बनारस में तैनात थे। मुख्तार के खिलाफ कार्रवाई की तैयारी थी और उत्तर प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री मायावती के कार्यकाल में उन्हें प्रमोशन देकर ऐसा करने से रोक दिया गया। दूसरी तैनाती दे दी गई। Mukhtar Ansari पर पूर्व डीएसपी शैलेंद्र सिंह ने पोटा लगाना चाहा तो उन्हें प्रताड़ना झेलना पड़ी। शैलेंद्र सिंह ने पुलिस सेवा से इस्तीफा दे दिया। उत्तर प्रदेश में कई ऐसे पुलिस अधिकारी और आईएएस वर्तमान तथा रिटायर मिल जाएंगे जो ऑफ द रिकॉर्ड अपने हाथ राजनेताओं द्वारा बांध देने के बारे में जानकारी देंगे। उत्तर प्रदेश के पूर्व डीजीपी बृजलाल ने हाल ही में कई बड़े खुलासे किए हैं। हालांकि बृजलाल ने एक बार भी नहीं बताया कि उन्होंने डीजीपी रहते हुए मुख्तार पर शिकंजा क्यों नहीं कसा। मुख्तार पर शिकंजा कसे जाने की दूसरी संभावना तब ज्यादा जोर पकड़ने लगी थी जब उत्तर प्रदेश पुलिस ने भदोही से विधायक विजय मिश्रा पर कानूनी कार्रवाई करते हुए उन्हें गिरफ्तार कर लिया। पूर्वी उत्तर प्रदेश से लेकर मध्य प्रदेश के उत्तर पर, पूर्वी मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश के माफिया राज पर बारीकी से नजर रखने वाले मानते हैं कि मुख्तार की समाजवादी पार्टी और बसपा के राज में चलती थी, जिनका राजनीतिक रसूख विरोधियों को घेरने और खुद से जुड़े लोगों को सुरक्षा कवच देने में करीब करीब सफल रहता था। मुख्तार के इसी राजनीतिक कनेक्शन के जवाब के तौर पर ब्रजेश सिंह के परिवार और उसके कई करीबी राजनीति में आए। यहाँ तक कि वाराणसी परिक्षेत्र में दहशत का पर्याय बने ब्रजेश सिंह ने भी राजनीति के रास्ते को चुन लिया। मुख्तार के विरोधी राजनीति में अब Mukhtar Ansari के धुर विरोधी ब्रजेश सिंह वाराणसी के एमएलसी हैं। 2006 में वो एमएलसी बने। 2008 में दिल्ली पुलिस ने ब्रजेश सिंह को भुवनेश्वर से गिरफ्तार किया था। उनके भतीजे और बाहुबली सुशील सिंह चंदौली सैयद राजा सीट से भाजपा के विधायक हैं। सुशील सिंह तीसरी बार विधायक बने हैं। वाराणसी के एमएलसी की सीट पर चार बार से ब्रजेश सिंह और उनके पास है। इससे पहले इस सीट से उनकी पत्नी अन्नपूर्णा सिंह एमएलसी थी। इससे पहले दो बार उनके बड़े भाई उदयनाथ सिंह एमएलसी थे। मुख्तार का नाम जिस भाजपा विधायक कृष्णानंद राय की हत्या में लिया जाता था, उनकी पत्नी अलका राय गाजीपुर के मोहम्मदाबाद से विधायक हैं। कृष्णानंद राय की हत्या ने पूर्वांचल और खासकर मऊ, गाजीपुर, आजमगढ़, बनारस और जौनपुर के भूमिहारों का खून खौला दिया था। माना जाता है कि मुख्तार का विरोधी यह खेमा अब मुख्तार के खिलाफ मामलों को खुलवाने, शिकायत करने वालों को आगे लाने तथा राज्य प्रशासन से मुख्तार के खिलाफ मुकदमों की पैरवी में धार लाने की कोशिश में लगा हुआ है। इतना क्यों डर रहे मुख्तार? कभी माफियाओं के लिए काम करने वाले प्रमुख सूत्र की माने तो बागपत जेल में मुन्ना बजरंगी की हत्या ने अच्छे अच्छे माफिया को हिलाकर रख दिया था। दूसरी बड़ी पार्टी, दूसरी बड़ी घटना कानपुर बिकरू गांव के विकास दुबे की मुठभेड़ की है। विकास दुबे पुलिस की गाड़ी पलटने के बाद भागने की कोशिश की और जवाबी में गोली मारा गया था, लेकिन माफियाओं के बीच में यह घटना पुलिस द्वारा आत्मसमर्पण कर चुके विकास की सुनियोजित हत्या के तौर पर स्थापित है। और यही शायद कारण है क्योंकि इतने बड़े बड़े अपराधियों को कहीं भी मार दिया जा रहा है। हालांकि जेल में बंद माफियाओं को भी मार दिया जा रहा है। साथ में जिससे MukhtarAnsari का सरेआम पंगा होता था वो भी राजनीति में आ चुके हैं, विधायक एमएलसी तक बन चुके हैं, जिसकी पहचान बड़े-बड़े नेताओं के साथ है। और शायद यही वजह है जिसके चलते Mukhtar Ansari खौफ में और डरते नजर आते हैं। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.